जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका इस वीडियो में जिसमें मैं आपको आज बताने जा रहा हूं SSC GD की स्थापना और उसके इतिहास के बारे में। मेरा नाम है डॉक्टर गौरव अग्रवाल, मैं हूं academic head Major Kalshi Classes. जैसा कि आप जानते हैं, सर्विस सिलेक्शन कमीशन का जीडी भारत सरकार के अधीन एक ऐसा आयोग है जो भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों में तथा अधीनस्थ कार्यालयों में विभिन्न पदों के लिए कर्मचारियों की भर्ती करता है। एसएससी की स्थापना 4 नवंबर 1975 को हुई थी। इसकी स्थापना के अब लगभग 46 इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं। 46 साल से ये संस्थान हजारों लाखों नियुक्तियां कर चुका है। एसएससी का मुख्यालय नई दिल्ली में सिचुएटेड है। वर्तमान में इसके 7 रीजनल ऑफिस हैं जो प्रयागराज, मुंबई, कोलकाता, गुवाहाटी, चेन्नई और बेंगलुरु में हैं। इसके अलावा एसएससी के दो उप क्षेत्रीय कार्यालय मध्य प्रदेश के रायपुर और चंडीगढ़ में भी हैं। एसएससी पूरे भारत में होने वाली सरकारी परीक्षा कराती है। इसके माध्यम से एसएससी विभिन्न विभागों जैसे सीआरपीएफ, सीआईएसएफ आदि पदों के लिए जीडी कांस्टेबल भर्ती आयोजन करती है। तो आज हम जानेंगे SSC GD के पेपर के बारे में, कैसे होता है, न्यूनतम आयु कितनी है, शैक्षिक योग्यता कितनी है, इसकी तैयारी कैसे करें, किस तरह के प्रश्न आते हैं, रिटन पेपर में और फिजिकल पेपर की तैयारी में क्या अंतर होते हैं, कैसे तैयारी करनी चाहिए। 2024 में पेपर कब होने वाला है। SSC GD के लिए न्यूनतम शैक्षिक योग्यता कक्षा 10 होती है। ये एक बड़ा कारण है इस बात का कि SSC GD में नंबर ऑफ एप्लीकेंट 50 लाख तक चला जाता है और इसकी आयु सीमा जनरल कैटेगरी के लिए ही 18 साल से 23 साल होती है। SSC GD परीक्षा का पैटर्न पहले से बदल गया है। पहले 100 क्वेश्चन आते थे, 100 मार्क्स के आते थे। अब 80 क्वेश्चंस आएंगे, 160 मार्क्स के आएंगे। तो पहले 100 सवाल 100 नंबर के माने हर सवाल एक नंबर का। अब 80 सवाल 160 नंबर के, मतलब हर सवाल 2 नंबर का। पहले भी 25% नेगेटिव मार्किंग, अब भी 25% नेगेटिव मार्किंग। पहले की नेगेटिव मार्किंग में चौथाई नंबर कटता था, अब आधा नंबर कटेगा। चलिए अब जानते हैं कि फिजिकल में क्या-क्या टेस्ट करवाए जाते हैं। SSC GD के फिजिकल में पुरुष उम्मीदवारों की ऊंचाई 170 सेंटीमीटर और महिला उम्मीदवारों की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। SSC GD कांस्टेबल की शारीरिक पात्रा, शारीरिक पात्रता पुरुष उम्मीदवारों के लिए छाती का आकार 80 सेंटीमीटर है। SSC GD कांस्टेबल भर्ती के लिए शारीरिक परीक्षा पीईटी और शारीरिक मानक परीक्षा पीएसटी का आयोजन किया जाता है। इन चीज़ों की जांच की जाती है जैसे ऊंचाई, वजन, दौड़, छाती की माप, शारीरिक माप। पीईटी में पुरुष उम्मीदवारों को 24 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है और महिला उम्मीदवारों को 4 मिनट में 800 मीटर की दौड़ लगानी होती है। इसके बाद उम्मीदवारों का मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाता है।
उम्मीदवारों का मेडिकल टेस्ट सीएपीएफ द्वारा गठित मेडिकल बोर्ड के द्वारा आयोजित होता है। उम्मीदवारों की चिकित्सा और शारीरिक फिटनेस की जांच, उनके दृष्टि की जांच आसानी से की जाती है। उम्मीदवारों के सभी दस्तावेजों की पूरी तरीके से जांच और सत्यापन के बाद ही उन्हें SSC GD कांस्टेबल के पद के योग्य माना जाता है। SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2024 का आवेदन 24 नवंबर 2023 से शुरू होगा। ये परीक्षा 20 फरवरी 2024 से 12 मार्च 2024 के बीच में आयोजित करी जाएगी और इसी प्रकार SSC GD की 2024 की परीक्षा का आयोजन 2024 के दिसंबर माह में होगा, जिसकी नोटिफिकेशन अगस्त 2024 के महीने में आपको मिल जाएगी। तो यदि आप 2024 में SSC GD को क्वालिफाई करके वर्दी पहनने के सपने को कम कंफर्म करना चाहते हैं, कॉल कीजिए Major Kalshi Classes का हेल्पलाइन नंबर 9696330033। जय हिंद।